पिछले 10 वर्षों से सुबई चिंचोली की भूमि वैकोली द्वारा अधिग्रहित की गई है, लेकिन आज तक किसानों को न केवल उनके अधिकारों मुआवजे मिले हैं, बल्कि किसानों के अधिकारों मुआवजे के लिए संघर्ष भी किया गया है। चंद्रपुर जिले के पूर्व गृह मंत्री हंसराज अहिर ने चुनाव के नाम पर झूठे विज्ञापन प्रकाशित कर सुवाई चिंचोली के सभी किसानों को नौकरी और जमीन दिलाने का झूठा वादा किया था। सुवाई चिंचोली के किसान ने आज चंद्रपुर जिले के पूर्व गृह मंत्री पर आरोप लगाया। किसानों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने और उनके मानसिक संतुलन को ठेस पहुंचाने के लिए इसमें शामिल सभी वेकोली प्रशासन पर मुकदमा चलाया जाना चाहिए और हम किसानों को शिकायत दर्ज करनी चाहिए। वेकोली द्वारा पिछले 10 वर्षों से कृषि भूमि के अधिग्रहण के कारण आज जमीन पर बैठे किसान सरकारी योजनाओं से वंचित हो रहे हैं। इस गैर जिम्मेदारी का खामियाजा चंद्रपुर जिले के पूर्व गृह मंत्री को भुगतना पड़ रहा है। ऐसी सूचना मिलने पर किसान सुरेश भाऊ मल्हारी पेकराव चंद्रपुर जिला महासचिव बीआरएसपी के पास पहुंचे और उनके नेतृत्व में जब भी आंदोलन शुरू हुआ तो कुछ गोपनीय बातें लीक हो गईं और समय-समय पर आंदोलन खड़ा किया गया। आपने चिंचोली कोयला खदान परियोजना की स्थापना के लिए आयोजित जनसुनवाई की तरह व्यवहार नहीं किया। इस वादे को पूरा करने के लिए सुरेश भाऊ मल्हारी पेकराव के नेतृत्व में nagpur में बीआरएसपी ने किसानों के साथ अनिश्चितकालीन विरोध आंदोलन का आयोजन किया। श्री मल्हारी पेकराव ने बार-बार मांग की कि केवल नौकरी, वित्तीय मुआवजा और मुआवजा दिया जाना चाहिए, लेकिन वेकोली ने कहा कि वह वित्तीय मुआवजा और नौकरी नहीं देंगे। लेकिन सुरेश भाऊ ने इसका विरोध किया और कहा कि जब तक किसानों को उनकी उचित नौकरी, वित्तीय मुआवजा मुआवजा मिलता है, किसान तब तक आंदोलन नहीं छोड़ेंगे जब तक वे भुगतान नहीं करेंगे या समय आने पर आंदोलन में सक्रिय भाग लेंगे। पहले जब हम सीएमडी के साथ बैठक करते थे तो हम कहते थे कि परियोजना शुरू नहीं की जाएगी।
आज दिनांक बावीस डिसेंबर दोन हजार एकवीस रोजी बहुजन रिपब्लिकन सोशलिस्ट पार्टी जिल्हा चंद्रपूर, सुब्बई चिंचोली तालुका राजुरा जिल्हा चंद्रपूर येथील दोनशे पाच प्रकल्पग्रस्तांना घेऊन आज संविधान चौक nagpur येथे ज्या सुब्बई चिंचोली येथील, अ, दोनशे पाच प्रकल्पग्रस्तांची शेती जे अधिग्रहण करून वेकोलीने आत्तापर्यंत यांना आर्थिक मोबदला व नोकरी दिलेली नाही. या वेकोली विरोधामध्ये आज संविधान चौक येथे बावीसवा दिवस बेमुदत धरणे आंदोलनाला सुरू झालेला आहे आणि बेमुदत धरणे आंदोलनामध्ये आज आठवा दिवस आमरण उपोषणाचा सुद्धा झालेला आहे. तरी आत्तापर्यंत वेकोलीने फक्त आर्थिक मोबदला देऊ आणि नोकरी देऊ नये हाच यांचा निर्णय गेल्या पाच सहा मिटिंगामध्ये झालेला आहे.
पण आम्ही इथं शेती विकायला आलो नाही. आम्ही यांना म्हटलं नाही की आमची शेती घ्या आणि आम्हाला आर्थिक मोबदला द्या, नोकऱ्या द्या. आम्ही असं कोणतं केलेलं नाही. दोन हजार तेरामध्ये यांनी सुबई येथे जनसुनावणी करून या जनसुनावणीमध्ये यांनी स्वतः सांगितलं की आमच्या जमिनीचा आर्थिक मोबदला सहा लाख, आठ लाख, दहा लाख हे राहील म्हणून.
nagpur से बीसीएन न्यूज़ के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।